Alright, what's going on my lovely and dearest people out there? Welcome to Triumph Batch, welcome to Just Padhle. और इस लेक्चर के अंदर करने वाले structure of atom बहुत ही क्विकली, क्योंकि देखो मैं तुमको ऑनेस्टली बता देता हूं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट बता देता हूं। तुम पूरा का पूरा चैप्टर तो एज सच 100% नहीं कर पाओगे, क्योंकि हम इसको बहुत क्विकली रिवाइज करने वाले। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हमारे एग्जाम के पहले हमें पता होनी चाहिए, चाहे हमने कुछ पढ़ रखा हो चाहे कुछ नहीं पढ़ रखा हो, वो सारी चीजें आज हम इस लेक्चर के अंदर करने वाले। तो बिना बकवास के सिर्फ जो काम की चीजें हैं वो हम डिस्कस करने वाले। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर तुम लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई मेक श्योर कि सब्सक्राइब कर दो। एक लाख पच्चीस हजार सब्सक्राइबर्स का टारगेट बहुत नजदीक है, तो मेक श्योर कि तुम उसको अचीव कर दो। जितने भी लोगों प्लीज मेक श्योर कि सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि टीम पूरी बहुत मेहनत करे तुम्हारे लिए पूरा फ्री में कोर्स लाने के लिए। और एक और चीज तुम लोगों को बता दूं कि अगर तुम ये Triumph batch, basically Triumph batch क्या है, अगर तुम नए हो तो तुमको बता देता हूं, Triumph Batch तुम्हारी class 9 के आखिरी के जो सात आठ दस पंद्रह दिन बचे हुए हैं तुम्हारे पास, जितने भी दिन बचे एग्जाम के लिए, उन दिनों के लिए कंप्लीट पैकेज है फॉर फ्री, जिसमें तुम्हारी पूरी class 9 की प्रिपरेशन होगी, राइट फ्रॉम लेक्चर्स वगैरह सारी चीजें। तो यूट्यूब के ऊपर तुमको ये चीज मिल रही है, साथ ही साथ डाउटनट की ऐप पे भी तुमको ये पूरा का पूरा कोर्स देखने को मिलेगा एज it is. मतलब जिस टाइम पे यहाँ पे क्लासेस जाएंगे उसी टाइम वहां पे भी क्लासेस जाएंगी, तो उसमें भी तुम फ्री में एनरोल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको चेक कर लेना, उस पर क्लिक करना और डायरेक्टली तुम जाके एनरोल कर सकते हो। वहां एनरोल करना इज अ मस्ट। और क्यों मस्ट है? क्योंकि वहां पर तुमको एक्स्ट्रा फीचर्स मिलेंगे। यूट्यूब पे तो सिर्फ तुमको लेक्चर मिलेगा और वीडियो मिलेगा, वहां पर तुमको इसी वीडियो के साथ साथ तुम्हें होमवर्क भी मिलेगा, Practice Questions के साथ में लेक्चर की जो स्लाइड जो स्लाइड जैसे मैं पढ़ा रहा हूं वो भी मिलेगी, चैप्टर के टेस्ट भी मिलेंगे जो तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ में एक Ad-free experience मिलेगा। मतलब फ्री यहां पे भी है और फ्री डाउटनट की ऐप पे भी है। मुश्किल से तुम्हारे लिए एक मिनट का काम है डाउटनट की ऐप खोल के और उसको पूरा का पूरा चालू करना वहां पर। पर अगर तुम ये एक मिनट का टाइम लगा देते हो तो तुम्हें बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएंगे फॉर फ्री, तो वहां पर भी तुमको कोई पेमेंट नहीं करना है। तो directly let's begin structure of atom. तो बेसिकली इस चैप्टर के अंदर हम करने वाले एटम्स की विस्तृत चर्चा, थोड़ा डिटेल में जाएंगे एटम्स के बारे में। तो एटम्स के अभी हम एटम के अंदर घुस रहे हैं। एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स में हम एटम किसी और के साथ मिलकर क्या कर रहा है वो देख रहा था, हम देख रहे थे, पर अभी हम एटम के अंदर घुस रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक हमको ऐसा लग रहा था, देखो भाई मैं तुम लोगों को ना स्लाइड जो है वो फटाफट रिवाइज करवाता जाऊंगा, बट तुम्हारा काम यह है कि तुम वीडियो पॉज करके जो भी slides मैंने लिखी हुई है उसको पूरी तरीके से एक बार रीड करो, ठीक है। चलो, तो discovery in the field of atoms. पहले हमको ऐसा लगता था कि भैया atom is the smallest unit, atom से छोटा कोई है ही नहीं दुनिया के अंदर, ये सबसे छोटा और इससे छोटा कुछ भी नहीं है। पर बाद में हमको पता चला कि भैया एटम के अंदर भी दो तीन वो हैं सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। तो ये डिस्कवरी कैसे हुई, तो प्रोसेस कैसे थी? ऐसा तो होगा नहीं कि एक साइंटिस्ट के मन में आया कि चलो हम कुछ डिस्कवरी करके बताते हैं और उसको मिल जाएगा, ऐसा तो होता नहीं। तो डेफिनेटली कई साइंटिस्ट ने कहीं पचास सौ साल बाद आगे आगे कर करके रिवाइज कर करके रिवाइज कर करके एक प्रॉपर स्ट्रक्चर बनाया। तो आज जो हमारे पास में structure of atom है वो कुछ इस टाइप का दिखता है कि एटम के अंदर क्या होता है, सेंटर में atom is a spherical shape, atom is in the spherical shape, एक बॉल की तरह शेप होता है और बिल्कुल जो सेंटर होता है, सेंटर के अंदर उसमें प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं और जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियस। तो सेंटर में होता है न्यूक्लियस, ठीक है, और न्यूक्लियस न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है भैया, प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं, और इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे होते हैं। जैसे सोलर सिस्टम के अंदर सन बीच में होता है ना, वैसे इसके अंदर एटम्स के अंदर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स बीच में होते हैं न्यूक्लियस के अंदर। तो न्यूक्लियस होता है, उसके आसपास इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे होते हैं। जैसे प्लैनेट्स रिवॉल्व करते हैं सन के अराउंड, वैसे ही इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे होते हैं, ठीक है। ओके, अब जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, प्रोटॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, न्यूट्रॉन्स होते हैं। प्रोटॉन्स होते हैं इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, तो याद कैसे करोगे, प्रोटॉन पॉजिटिव, प प, ठीक है। Electrons are negatively charge, electrons के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। और न्यूट्रॉन्स जो होते हैं, जैसे कि उनका नाम है न्यूट्रॉन्स, वो न्यूट्रल होते हैं, मतलब इनके ऊपर जो है वो जीरो चार्ज होता है, जीरो चार्ज होता है। तो protons are positively charge, electrons are negatively charge और न्यूट्रॉन्स आर न्यूट्रल, ठीक है। अब ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स है इनके बारे में अगर हम और थोड़ी चर्चा करें और थोड़ा डीप में जाएं, तो प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स और न्यूट्रॉन्स, इन सबके अब हम मासेस देख रहे थे कि भैया प्रोटॉन्स का मास क्या होता है और चार्ज भी देख लेंगे कि चार्ज कितना होता है। तो प्रोटॉन का जो मास होता है वो तुम्हारे पास होता है 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven KGs, बहुत ही हल्का होता है ये, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स का जो मास होता है वो होता है nine point one one into ten to the power minus thirty one KGs और न्यूट्रॉन्स का जो मास होता है वो प्रोटॉन्स के मास के बराबर ही होता है अप्रॉक्सीमेटली, यानी कि 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven KG. अगर मैं चार्ज की बात करूं तो चार्ज तो हमको पता है कि भाई प्रोटॉन के ऊपर एक प्रोटॉन के ऊपर प्लस वन चार्ज होता है और एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस वन चार्ज होता है और न्यूट्रॉन के ऊपर जीरो चार्ज होता है। पर अगर मैं कुलम्स बात करूं तो कुलम्स क्या होती है, एक यूनिट होती है। जैसे कि हमारे पास में मास की यूनिट होती है, वैसे हर चीज की अलग अलग यूनिट होती है, जैसे केजी हो गया, ग्राम हो गया, वैसे ही चार्ज की भी एक कुलम यूनिट होती है। कुलम कैसे लिखते हैं, C O U L U M B, ठीक है। तो कुलम्स में अगर बात करूं तो प्रोटॉन के ऊपर चार्ज होता है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulombs और इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर सेम चार्ज होता है, एग्जैक्टली सेम चार्ज होता है पर नेगेटिव, ठीक है। तो एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन के पास में मैग्नीट्यूड में चार्ज सेम है पर दोनों का ऑपोजिट होता है चार्ज, ठीक है। तो प्रोटॉन का पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन का होता है minus one point six into ten to the power minus nineteen coulombs. बहुत ही बढ़िया, चलो आगे बढ़ते जीवन के अंदर। भाई कौन क्या लेके आया अब देख ले तो फटाफट क्विकली। तो न्यूट्रॉन जो है वो उन, उसकी डिस्कवरी सर चैडविक ने की। तो अब लेके आएगा मतलब ये नहीं कि मार्केट से उठा के ले आया तो मार्केट में दुकान पे गए चंदू भैया की दुकान पर बोले कि एक किलो न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन दो, तो वैसा नहीं हुआ। डिस्कवर किसने किया है तो एक कब से ही, अभी भी हो सकता है कि बहुत सारी चीजें हमको नहीं पता, आज से सौ साल बाद पता चल जाए, पर डिस्कवर किसने किया? तो न्यूट्रॉन्स को सबसे पहले डिस्कवर किया सर चैडविक ने, सिमिलरली प्रोटॉन्स को किया सर गोल्डस्टीन ने, और सिमिलरली इलेक्ट्रॉन्स को किया सर जे जे थॉम्सन ने, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। प्रोटॉन्स, ये कुछ दो पॉइंट्स जो तुम याद रख सकते हो कि तुम्हारे अगर एक मार्क्स के नंबर में आ गए तो, तो प्रोटॉन्स को हम कैनाल रे भी बोलते हैं। बेसिकली कैथोड रे कैनाल रे एक एक्सपेरिमेंट होता है जो तुम बाद में पढ़ोगे। तो प्रोटॉन्स को हम कैनाल रे भी बोलते हैं और इलेक्ट्रॉन्स को हम कैथोड रे भी बोलते हैं। ये क्यों क्या कैसे इसके बारे में तुमको ज्यादा जानकारी की जरूरत नहीं और स्पेशली रिवीजन क्लास में तो बिल्कुल भी जरूरत नहीं, ठीक है। अच्छा एक चीज हमको पता चली, एक चीज हमको पता चली कि चूंकि इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो जैसे मान लो जो हमारा न्यूट्रॉन है, सॉरी जो न्यू, न्यूक्लियस है उसके अंदर हमारे पास में प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, और उसके आसपास इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे होते हैं। तो अगर तुम टेक्निकली देखोगे तो एक तरीके से तुमको दिखेगा कि भैया जो न्यूक्लियस है ये उस स्फीयर के अंदर यानी कि इस एटम के बिल्कुल सेंटर में, तो कंपैरेटिवली इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना, किसी भी एटम में से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना आसान होता है एज कंपेयर टू प्रोटॉन या न्यूट्रॉन को निकालना, ठीक है। तो ये चीजें भी तुम रीड करते चलो, ठीक है, जो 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 चीजें बता रहा हूं तुम रीड करते चलोगे तुम्हारा काम होता जाएगा।
अब हम देखते हैं different numbers related to atoms. इसके ऊपर तुम्हारे काफी सारे न्यूमेरिकल्स बनते हैं। इस चैप्टर से अगर न्यूमेरिकल आता है तो इस टॉपिक से काफी सारे न्यूमेरिकल्स आ सकते हैं। बेसिकली हर एटम के पास में हमने देखा कि हर एटम के पास में होता है प्रोटॉन, हर एटम के पास में होता है न्यूट्रॉन और हर एटम के पास में होता है इलेक्ट्रॉन। अब इन प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे हमने दो नंबर बनाए। दो नंबर मतलब आइडेंटिफिकेशन कि हम किसी एटम को आ, किसी एटम के नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हम उसको कैसे रिलेट कर सकते हैं, बस ऐसा। तो दो मेनली नंबर्स होते हैं हमारे पास में, एक होता है एटॉमिक नंबर, एक होता है मास नंबर। एटॉमिक नंबर को हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, मास नंबर को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अभी कैसे करता हूं मैं तुमको थोड़ा फंडा बताता हूं। पर अगर मैं एटॉमिक नंबर की बात करूं तो atomic number is the total number of electrons और protons in a given element. ये और वर्ड बहुत ध्यान से सुनना, और वर्ड बहुत ध्यान से सुनना। अब देखो किसी भी एटम के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बराबर होते हैं, ठीक है, मतलब जितने प्रोटॉन्स है उतने ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो atomic number is basically the number of protons या फिर द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि दोनों सेम ही है। तो किसी एटम के अंदर मान लो कि ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स है या ग्यारह प्रोटॉन्स है, तो ऑब्वियसली बात है कि अगर ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स है तो ग्यारह प्रोटॉन्स ही होंगे, है ना। ये एटम की बात कर रहा हूं। आयन क्या होता है? आयन आर चार्ज स्पीशीज। तो जब भी हम किसी <coughs> सॉरी जब भी हम किसी एटम के अंदर से इलेक्ट्रॉन निकाल लेते हैं तो वो आयन बन जाता है। पर अगर मैं सिर्फ एक एटम की बात करूं नेचुरली, जिसको मैं कुछ भी उसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन्स की छेड़खानी नहीं कर रहा हूं, तो उसके अंदर जितने इलेक्ट्रॉन्स है उतने ही प्रोटॉन्स होते हैं, ठीक है। तो ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स है, ग्यारह प्रोटॉन्स है, तो इस ऐसे बेसिकली सोडियम का होता है, ठीक है। तो सोडियम का अगर मैं एटॉमिक नंबर बोलूं तो क्या हो जाएगा? एटॉमिक नंबर भी इलेवन। इसकी कोई यूनिट नहीं होती, बस एक नंबर है। तो तुमसे पूछा जाए कि भैया सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या है, तो तुम लिख दोगे Z is equal to eleven. Z क्या होता है भैया? एटॉमिक नंबर, ठीक है। तो Z is equal to eleven क्यों? क्योंकि इसके पास में ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स है या ग्यारह प्रोटॉन्स है। मैं तुमको रिकमेंड करता हूं कि जब भी तुमसे एटॉमिक नंबर पूछा जाए तो तुम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के ऊपर ही रिलाई करो, ठीक है। मतलब तुम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स चलो ठीक है दे रखे हो, बट जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है ना तुम प्रायोरिटी पे उसी को डिसाइड करो, क्योंकि हो सकता है कि अगर मैं सोडियम के आयन की बात करूं तो उसके अंदर से अगर मैंने एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया तो दस इलेक्ट्रॉन बचेंगे और ग्यारह प्रोटॉन बचेंगे। तो, तो भी उस केस में भी अगर हम मान लो कि हमको एटॉमिक नंबर पूछा जाए कभी भी, तो एटॉमिक नंबर के लिए इसलिए मैं तुमको बोलता हूं कि यार इलेक्ट्रॉन चूंकि हम निकाल सकते हैं और प्रोटॉन नहीं निकाल सकते, तो इसलिए तुम एटॉमिक नंबर जब भी निकालो या देखो तो प्रोटॉन को प्रोटॉन के हिसाब से देखो, अदरवाइज तो एटम के अंदर ऑब्वियसली बात है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन सेम होंगे, ठीक है। चलो अब मास नंबर देखते हैं। मास नंबर क्या होता है? Mass number is the sum of protons and neutrons in a given element, मतलब कि sum of protons plus neutrons, ठीक है। मतलब लेट से किसी एटम के अंदर ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स है और तीन न्यूट्रॉन्स है या कुछ भी है, तो तुम उन दोनों को सम कर दोगे तो तुम्हारे पास में मास नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो मास नंबर को हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं, एटॉमिक नंबर को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इसको याद करने का फंडा क्या है, बस इतना याद रखो कि दो टाइप के नंबर होते हैं, एटॉमिक नंबर होता है और मास नंबर होता है, ठीक है। अब तुम एक ये ये ए टू जेड वाली कैलकुलेशन याद रखो, ए टू जेड है ना, ए टू जेड पता है। तो एटॉमिक नंबर जो होता है, बस इतना याद रखो कि हमको जो रिप्रेजेंटेशन है वो ए टू जेड यानी कि ए और जेड से करना है, शुरू के लेटर और लास्ट के लेटर से करना है। अब बस इतना याद रख लो कि एटॉमिक नंबर को हम ए से रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। अगर तुमने इतना ही याद रख लेना तो तुमको याद हो जाएगा कि भैया अगर एटॉमिक नंबर को ए से रिप्रेजेंटिंग करते हो तो दूसरा लेटर कौन सा था, जेड, तो जेड से रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये, ये तुमको याद करने का फंडा बता रहा हूं। और जो दूसरा नंबर यानी कि मास नंबर है उसको फिर ऑब्वियसली बात है ए से रिप्रेजेंट करेंगे। ये तुम याद कैसे भी कर सकते हो, पर ये फंडा होता है, ठीक है।
अब देखते हैं भैया structure of atom different models. तो बेसिकली हर साइंटिस्ट ने अपने अपने मॉडल्स दिए, मतलब जब वो एक्सप्लेन कर रहे थे कि एटम ऐसा होता होगा, मतलब जैसे मैं, मैं साइंटिस्ट हूं तो मैंने कहा कि मैंने एटम के ऊपर चर्चा की, एटम के ऊपर थोड़ी डिस्कवरी की, तो मैं तुम लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए, मैं माइक्रोस्कोप लेके तो घूम नहीं सकता तुम्हारे पास मैं घर घर आके, तो मैं क्या करूंगा एक मॉडल बना दूंगा। एक मॉडल मतलब कि एक तुमको बता दूंगा कि भैया एटम ऐसा दिखता है, ठीक है। तो वो चीज है, जैसे कि थॉमसन्स मॉडल हो गया, रदरफोर्ड मॉडल हो गया, बोर्स मॉडल हो गया। तो ये तीन टाइप्स ऑफ मॉडल्स है जो हमको देखना है। सबसे पहले आया थॉमसन्स मॉडल, फिर आया रदरफोर्ड मॉडल और फिर आया सबसे रिफाइंड बोर्स मॉडल, ठीक है। तो इसमें कुछ कुछ खामियां थी जो कि रदरफोर्ड भैया ने पूरी की, रदरफोर्ड के मॉडल में कुछ कुछ खामियां थी जो कि बोहर ने पूरी की, और फिर उसके बाद में आगे भी कुछ कुछ साइंटिस्ट ने कुछ ना कुछ रिविजन इसमें किए। बट ये तीन मेजर मॉडल्स ऑफ एटम जो हमको देखना है। थॉमसन्स मॉडल ऑफ एटम, इसको भाई ध्यान से सुनो, इसको हम प्लम पुडिंग मॉडल भी बोलते हैं, ठीक है। बेसिकली थॉमसन बाबा का कहना ऐसा था कि एटम जो है वो तरबूज की तरह होता है। तरबूज की तरह मतलब जो तरबूज हम खाते हैं ना, तो तरबूज कैसा एक गोल शेप में होता है, तो तरबूज का जो खाने वाला पार्ट होता है, यानी कि जो लाल लाल पार्ट होता है तरबूज का, वो होता है पूरा पॉजिटिव चार्ज, और जो उसके अंदर बीज होते हैं दोज आर लाइक इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी सबसे पहले जे जे थॉम्सन ने की, कि इन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन जैसी कोई चीज होती है एटम के अंदर, ठीक है। तो इनका ऐसा मानना था। देखो जो अभी लेटेस्ट मॉडल हमको पता है जिसके अंदर सेंटर में प्रोटॉन्स और प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे होते हैं, वो इन लोगों को नहीं पता था, ठीक है। इन लोगों ने कुछ कुछ डिस्कवरी की और आज जो हमको पता है वो वो वाला है, पर अभी मैं तुमको पास्ट में लेके चल रहा हूं, ठीक है, भूतकाल में लेके चल रहा हूं। तो भूतकाल में थॉम्सन बाबा को ऐसा लगा, उन्होंने ऐसा बोला कि एटम जो होता है it is a sphere of positive charge, मतलब वो पूरा स्फेरिकल शेप में होता है, ये उन्होंने बताया। स्फेरिकल शेप के अंदर वो पूरा का पूरा स्फीयर जो है वो पॉजिटिव चार्ज से भरा होता है। जैसे कि जो लाल लाल पोर्शन है ना इस तरबूज का, ये पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज है, पूरा पॉजिटिव चार्ज है, और इसमें जो ये छोटे छोटे बीज है दीज आर लाइक इलेक्ट्रॉन्स. तो basically according to Thomson model of atom, an atom is like a watermelon, जहां पर जो सीड्स हैं, जैसे कि सीड, जैसे वाटरमेलन के अंदर सीड्स एम्बेडेड होती हैं, एम्बेडेड मतलब कि धसी हुई होती है, वैसे इलेक्ट्रॉन्स भी फंसे हुए, धसे हुए होते हैं उस पूरे पॉजिटिव चार्ज के अंदर। इसको हम प्लम पुडिंग मॉडल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो क्रिसमस की पुडिंग होती है, अगर तुम इसको काटोगे तो इसके अंदर भी तुमको सेम चीज मिलेगी कि पूरा का पूरा जो खाने वाला पोर्शन है वो, मतलब पूरा का पूरा जो पोर्शन है पुडिंग का, वो पॉजिटिव चार्ज है, और उसके अंदर जैसे ड्राई फ्रूट्स हम एम्बेड करते हैं ना, जैसे कहीं पे किशमिश हो गई, बादाम हो गया, काजू हो गया, वो सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। तो देखो अब थोड़ा हम असल भाषा में देखते हैं, फिजिक्स की भाषा में। तो कहने का मतलब ये था कि एटम इस टाइप का एक स्फीयर होता है जो कि पूरा का पूरा, this is a ball of positive charge, मतलब ये जो तुमको ऑरेंज कलर का दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज है, और इसके अंदर ऐसे नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स ये सब भरे हुए हैं, ठीक है, ऐसे भरे हुए हैं, कुछ कुछ जगहों पे इलेक्ट्रॉन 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 ऐसे, और बाकी एक पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज से भरा हुआ है। तो पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज के अंदर कुछ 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 इलेक्ट्रॉन्स धसे हुए हैं, ठीक है। तो थॉम्सन बाबा ने दो चीजें प्रपोज की। प्रपोज करना मतलब कि भाई ये जो इन्होंने मॉडल बनाया इससे इन्होंने क्या क्या चीजें आगे सामने लाके दी। तो उन्होंने बोला कि एटम जो है उसके उसमें पॉजिटिवली चार्ज स्फीयर होता है और इलेक्ट्रॉन्स आर एम्बेडेड इन। तो according to him an atom is a sphere of positive charge, मतलब it contains a positively charge sphere, मतलब जो पूरा स्फीयर एटम, जो पूरा जो एटम का वॉल्यूम है वो पूरा पॉजिटिव चार्ज से भरा होता है और उसके अंदर कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एम्बेडेड होते हैं, ठीक है। और इन्होंने एक और चीज देखो, ये चीज तो बाद में जाके गलत प्रूव हो गई कि भैया ऐसा तो होता नहीं, ठीक है, मतलब कि ऐसा पूरा पॉजिटिव चार्ज नहीं होता, एटम के अंदर ज्यादातर जगह खाली होती है और पॉजिटिव चार्ज सिर्फ सेंटर में होता है। इनके हिसाब से पॉजिटिव चार्ज पूरा भरा होता है। तो ये पहला पॉइंट तो गलत साबित हो गया था बाद में जाके, पर सेकंड पॉइंट इनका बहुत इंपॉर्टेंट था, ये बहुत सही साबित हुआ था कि the negative and positive charges are equal in magnitude, मतलब कि जितना पॉजिटिव चार्ज है पूरी की पूरी बॉल दे रही है, ठीक है, पूरी की पूरी बॉल दे रही है, उतना ही इक्वल नेगेटिव चार्ज ये सारे छोटे छोटे इलेक्ट्रॉन्स भी दे रहे हैं। मतलब कि एटम के अंदर जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज भी है, जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज भी है। तो इसीलिए atom as a whole is electrically neutral, मतलब अगर मैं एटम को पूरा होल देखूं तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, क्योंकि लेट से कि मान लो उसके ऊपर, लेट से फॉर एग्जांपल मैं तुमको रैंडम नंबर्स बता रहा हूं ताकि तुम्हें समझ में आ जाए। मान लो कि किसी एटम के ऊपर प्लस टेन का पॉजिटिव चार्ज है तो उस एटम के ऊपर टेन का नेगेटिव चार्ज भी होगा। तो अगर मैं ओवरऑल चार्ज देखूंगा तो क्या हो जाएगा, प्लस टेन माइनस टेन यानी कि जीरो, ठीक है, तो overall charge will be zero, ठीक है। तो मतलब एटम के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता है, एटम इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। अब हमको इससे दो दो फाइंडिंग्स मिली जो मेनली हमारे लिए आज की डेट में फाइंडिंग्स इंपॉर्टेंट है, वो दो फाइंडिंग्स थी। पहली थी कि the magnitude of positive charge is equal to magnitude of negative charge, ये हमने देख लिया। दूसरी क्या है, दूसरी है एटम इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, ठीक है, ऑब्वियसली बात है पहले और दूसरा आपस में रिलेटेड है, बट ये दो मेन फाइंडिंग्स हमको मिली, ठीक है। अब दूसरा मॉडल आता है रदरफोर्ड मॉडल। अब रदरफोर्ड भैया ने बोला कि यार देखो यार थॉम्सन तुमने ये चीज तो कर ली है, पर मुझे ना इसमें पूरा कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, इसमें कुछ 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 दिक्कतें तो हैं। तो रदरफोर्ड जी ने क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट करके बताया। उन्होंने बोला कि मैं एक स्टेप आगे हूं, ठीक है, तुमने सिर्फ मॉडल बताया, मैं एक्सपेरिमेंट करके बताऊंगा, मैं प्रूफ भी दूंगा कि मैं जो ऐसा क्यों बोल रहा हूं। तो रदरफोर्ड भैया ने एक एक्सपेरिमेंट किया, उसको हम बोलते हैं, उसका नाम है Rutherford alpha particle scattering experiment या फिर रदरफोर्ड गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट, ठीक है। तो रदरफोर्ड नाम लगाओ और या तो तुम इसको अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट बोल दो या फिर गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट बोल दो, दोनों ही नाम में, ये नाम दोनों सेम ही है, ठीक है, मतलब एक ही एक्सपेरिमेंट के नाम है, अलग अलग नाम है। दोनों में तुम देखोगे तो तुमको आधी चीजें समझ में आ जाएंगी। क्या है ये अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, मतलब कि हम अल्फा पार्टिकल को स्कैटर कर रहे हैं। अब वो अल्फा पार्टिकल क्या होता है, कैसे स्कैटर करते हैं, वो सब बता रहा हूं तुमको। या फिर दूसरा नाम है गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट, मतलब कहीं ना कहीं हमको गोल्ड फॉइल का उपयोग इसमें आएगा, ठीक है। चलो अब चूंकि एक एक्सपेरिमेंट है तो हमको कुछ ना कुछ सामग्री की व्यवस्था लगा करानी पड़ेगी। तो रदरफोर्ड भैया ने बोला कि यार मुझे तीन चीजें चाहिए। उन्होंने अपने पप्पू या गट्टू किसी को भी बोला होगा, जो भी उनका काम करने वाला होगा, असिस्टेंट होगा, उनको बोल दिया होगा कि यार मेरे लिए तीन चीजें लेकर आ जा, एक तो अल्फा पार्टिकल लिया, एक गोल्ड फॉइल लिया और एक Z N S screen. Z N S मतलब जिंक सल्फाइड स्क्रीन लिया, ठीक है। तो अब देखो अल्फा पार्टिकल क्या होता है, गट्टू ने पूछा कि अरे सर अल्फा पार्टिकल क्या होता है, तो उन्होंने बोला अबे तेरे को इतना भी नहीं पता, अल्फा पार्टिकल होता है, it alpha particle is helium ion, यानी कि H E two plus ion. Helium atom हम सबको पता है, तो अगर मैं हीलियम के एटम में से दो इलेक्ट्रॉन निकाल दूं तो मुझे क्या बन जाएगा, H E two plus ion बन जाएगा, है ना भाई, आयन ऐसे ही बनता है। हमने इलेक्ट्रॉन्स निकाल लिए तो दो इलेक्ट्रॉन्स निकाल लिए तो इसके ऊपर दो का पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक है, क्योंकि हमने दो नेगेटिव चार्ज निकाल लिया, उसे छीन लिया दो नेगेटिव चार्ज, तो ओवरऑल इस पर दो पॉजिटिव चार्ज आ गया। अगर वो दो नेगेटिव चार्ज इसके पास वापस आ जाए तो वो जो उसका दो पॉजिटिव चार्ज है वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा, यानी कि जीरो हो जाएगा। पर अभी यहाँ पर क्या है, आ, हमने दो इलेक्ट्रॉन्स निकाल लिए, तो alpha particle H E two plus ion का निकनेम होता है। तो अल्फा पार्टिकल क्या होता है, alpha particle is nothing but helium ion, ठीक है, H E two plus ion, helium ion का निकनेम है अल्फा पार्टिकल, ठीक है। चलो ये चीजें निकनेम है, बस इसका निकनेम है, जैसे गट्टू वट्टू किसी के निकनेम होते हैं वैसे। दूसरी चीज हमको लगी गोल्ड फॉइल।
गोल्ड फॉइल लेने का रीजन क्या था, तुमसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि गोल्ड फॉइल क्यों ली, तो गोल्ड फॉइल इसलिए ली क्योंकि it is extremely malleable. Malleable का मतलब क्या होता है कि इसको हम बहुत ही पतली शीट्स में आ, काट सकते हैं या बहुत ही पतली शीट्स में हम इसको फॉर्म कर सकते हैं। जैसे हमारी एल्यूमिनियम फॉइल होती है ना, जिसके अंदर हम खाना रैप करते हैं, वैसे ही हमने गोल्ड की फॉइल ली। हमारा बजट बहुत ज्यादा था, ठीक है, हमने पूरी सोने की फॉइल ली, पर उसका रीजन सिर्फ बजट या फिर दिखने के लिए नहीं था। उसका रीजन ये था कि गोल्ड फॉइल बहुत थिन होती है, बहुत पतली होती है, और हमको जितनी पतली हो सके उतनी पतली फॉइल चाहिए थी, तो इसलिए हमने गोल्ड फॉइल ली, ठीक है। तीसरा हमने लिया जेड एन स्क्रीन, मतलब कि ये जो पूरा हम खेल खेलने वाले ये ऑब्जर्व कहाँ करेंगे, तो वो हम करेंगे जिंक सल्फाइड स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। अब तुमको एक्सपेरिमेंट बता देता हूँ एक बार के लिए फटाफट क्विकली। देखो एक्सपेरिमेंट के अंदर कोई दिमाग नहीं लगाना है, तुम अगर इस फिगर से समझ पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं समझ पा रहे हो तो मैं तुमको थोड़ा ऐसे बताता हूँ, ठीक है। लेट से कि आ, आ, ये बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, हम इस एक्सपेरिमेंट के अंदर ये जो अल्फा पार्टिकल है ये हमको तेजी से फेंकना है इस गोल्ड फॉइल के ऊपर। हमारा टास्क क्या है कि अल्फा पार्टिकल के मशीन गन की तरह से से बहुत स्पीड से मतलब बहुत सारे एक साथ बम्बार्ड कर दे, ढेर सारे अल्फा पार्टिकल्स हम फेंक दें किसके ऊपर, गोल्ड फॉइल के ऊपर। मतलब एक तरीके से हम गोली चलाएं, जैसे कि गोल्ड फॉइल है और अल्फा पार्टिकल मान लो इस मशीन गन के अंदर, मशीन गन तो नहीं, इसको हम अल्फा पार्टिकल एमिटर बोलते हैं जो एमिट करता है। तो अल्फा पार्टिकल एमिटर उठाए और बहुत स्पीड से ऐसे करके बहुत सारे बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स, देखो ये जो तुमको लाइन दिख रही है एक्चुअली लाइन नहीं है, ये छोटे छोटे अल्फा पार्टिकल्स है जो कि बहुत सारी तादाद में जा रहे हैं। हमको इस गोल्ड फॉइल के ऊपर मारना है, मतलब ऐसे अगर तुम ऐसे साइड एंगल से देखोगे तो इस टाइप से ये अल्फा पार्टिकल जा रहे हैं, ये अल्फा पार्टिकल गया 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 और ये गोल्ड गोल्ड फॉइल से टकराया। अब हमको अब ये ऑब्जर्व करना है कि अल्फा पार्टिकल गोल्ड फॉइल से टकराने के बाद क्या कर रहा है, वो हमारा ऑब्जेक्टिव है। तो अल्फा पार्टिकल एमिटर है हमारे पास, अल्फा पार्टिकल एमिटर है और यहां से तुम देखोगे तो गोल्ड फॉइल के ऊपर सारे अल्फा पार्टिकल जा रहे हैं और सारे आर पार निकल जाते हैं। मतलब मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल तुम देखोगे तो ऐसे आर पार निकल रहे हैं, क्योंकि गोल्ड फॉइल बहुत ही पतली है तो आसानी से निकल सकते हो उसके आर पार, ठीक है। तो हमको बस ये देखना है कि आर पार निकलने के बाद कहां जा रहे हैं, मतलब कि क्या ये वैसे जैसे ट्रेवल कर रहे थे वैसे सीधे के सीधे ट्रेवल कर रहे हैं, या फिर थोड़े से टेढ़े मेढ़े हो गए, या फिर वापस रिटर्न आ गए घूम के। ये चीज हमको ऑब्जर्व करनी है, ठीक है। तो ये तुमको एक्सपेरिमेंट समझा कि हम क्या कर रहे हैं, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, हम गोल्ड फॉइल ले रहे हैं, हम बहुत सी स्पीड से करके बहुत ही मशीन गन की तरह बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स एक साथ एमिट कर रहे हैं और ये देख रहे हैं कि ये इससे आर पार निकलने के बाद, ऐसे टकराने के बाद क्या हो रहा है इन अल्फा पार्टिकल्स का, क्या वो सीधे वैसे ही जा रहे जैसे जा रहे थे या फिर क्या उनके डायरेक्शंस चेंज हो गई, ठीक है। तो हमने भैया तीन ऑब्जर्वेशंस निकाले। पहला ऑब्जर्वेशन ये था कि most alpha particles pass through the foil undeflected, मतलब ज्यादातर अल्फा पार्टिकल्स जो है वो बिल्कुल सीधे के सीधे निकल गए। जब मार रहे थे तो बेसिकली आर पार निकलते जा रहे थे और आर पार बिल्कुल सीधे निकल गए, है ना। जैसे मान लो मैं ऐसे मार रहा हूं, ऐसे मार रहा हूं, तो ऐसे कैसे आर पार निकल गए, सेम, कुछ चेंज नहीं हुआ उनके डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये हमारा पहला ऑब्जर्वेशन था कि मोस्ट अल्फा पार्टिकल्स तो pass through the foil undeflected. दूसरा यह था कि बहुत कम अल्फा पार्टिकल्स थे जो कि डिफ्लेक्ट हुए बहुत ही छोटे एंगल पे, ठीक है, मतलब कि बहुत कम अल्फा पार्टिकल्स थे जो कि टकरा के थोड़े से अपनी डायरेक्शन चेंज कर लिए, ठीक है। और तीसरा यह था कि एक्सट्रीमली रेयरली, मतलब वन इन ट्वेल्व मतलब हर बारह हजार अल्फा पार्टिकल्स में से कोई एक का दुक्का ऐसे अल्फा पार्टिकल्स थे जो कि पूरे रिटर्न हो गए वापस, मतलब गोल्ड फॉइल से टकरा के ऐसे वापस रिटर्न होकर आ गए, पूरे के पूरे रिवर्स हो गए, ठीक है। तो ये हमको तीन ऑब्जर्वेशंस मिले। तो इन तीन ऑब्जर्वेशन से हमको क्या क्या कंक्लूजन मिला, इन तीन ऑब्जर्वेशन से हमको ये कंक्लूजन मिला कि ज्यादातर स्पेस एटम के अंदर खाली होती है क्योंकि ज्यादातर अल्फा पार्टिकल जो है वो अनडिफ्लेक्टेड पास हो गए, ठीक है।
दूसरा हमको ये मिला कि चूंकि बहुत कम अल्फा पार्टिकल्स डिफ्लेक्ट हुए थे अपने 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 डायरेक्शन से, तो इसका मतलब यह है कि जो पॉजिटिव चार्ज है एटम के अंदर वो बहुत कम जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड है, ठीक है, बहुत कम जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड है, इसलिए बहुत ही हल्के, बहुत ही कम ऐसे अल्फा पार्टिकल्स है जो कि डिफ्लेक्ट हो गए। और तीसरा हमको मिला कि बहुत ही कम अल्फा पार्टिकल्स जो है वो पूरे टकरा के वापस आ गए। इसका मतलब कि जो पूरा एटम है उसका जितना भी मास है और जितना भी उसका पॉजिटिव चार्ज है वो सब एक बहुत ही छोटे से पॉइंट के अंदर कॉन्सेंट्रेटेड है, और जब भी उस एक पॉइंट से वो टकराता है अल्फा पार्टिकल तो वापस आ जाता है। देखो एक एटम है, है ना, एक एटम है, अब वैसे तो बहुत सारी स्पेस, मैक्सिमम स्पेस खाली है तो वो सीधे चले जाएगा। कुछ स्पेस जो बिल्कुल एक ऐसा पॉइंट है जिस पे अगर एटम टकराता है, जिस पे अगर सॉरी अल्फा पार्टिकल टकराता है तो वापस आ रहा है, तो वो जो छोटी सी पॉइंट है ना, उस पॉइंट के अंदर सारा का सारा पॉजिटिव चार्ज और मैक्सिमम मास एटम का कॉन्सेंट्रेटेड है। तो मैक्सिमम मास जो है वो एटम का उसी छोटे से पॉइंट में है, ठीक है, ठीक है, ये चीज हमको पता चली। तो indicating that the positive charge and the mass of the gold, mass of gold atom were concentrated in a very small volume within the atom, ठीक है। अब भैया इसके ड्रॉबैक्स हैं, ठीक है, ये चीज इनको इन्होंने दे दी, तो हमको बेसिकली यहाँ से क्या पता चला कि इन्होंने ये चीज बता दी, क्या क्या बता दिया कि पहली बात तो एटम के अंदर स्पेस खाली है मैक्सिमम, बहुत सही बात है, बिल्कुल सही बोली। दूसरा ये कि जो प्रोटॉन्स है, मतलब जो पॉजिटिव चार्ज है और जो मास है वो बिल्कुल बहुत ही एक छोटे पॉइंट में कॉन्सेंट्रेटेड है सेंटर के अंदर एटम के, तो वो बिल्कुल सही है। हाँ भाई सेंटर के अंदर हमको पता है कि अभी न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है, तो वो चीज़ हमको पता है, ठीक है, तो ये भी इन्होंने सही बोला। तीसरी चीज़ उन्होंने बोला कि हाँ, तो दो ही चीज़ बोली यार मेनली। अब यहां पर इन्होंने एक चीज और बोली कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यानी कि जो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, वो हमारे इलेक्ट्रॉन, वो हमारे एटम के अंदर रिवॉल्व कर रहे होते हैं, ठीक है, वो हमारे इलेक्ट्रॉन के अंदर, सॉरी, वो हमारे एटम के अंदर से रिवॉल्व कर रहे होते हैं, गोल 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 गोल। तो अब इस रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट का एक ड्रॉबैक है। ड्रॉबैक क्या है कि इन्होंने ऐसा बोला कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं अराउंड द न्यूक्लियस, है ना, अराउंड द, हाँ, अराउंड द न्यूक्लियस. पर एक चीज है जो कि हमको साइंस के कारण पता है, क्या पता है हमको कि देखो कोई भी चीज जब सर्कुलर मोशन में होती है, ये बात तो तुमको पता होगा कि कोई भी चीज जब सर्कुलर मोशन में होती है तो उसके पास में एक्सेलरेशन होता है, उसके पास में एक्सेलरेशन होता है, ऑब्वियस बात है, क्योंकि हर इंस्टेंट पर उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही होती है। तो जब भी कोई बॉडी सर्कुलर मोशन में होती है तो उसके पास में एक्सेलरेशन तो पक्का होता है, है ना। अब अगर उसके पास में एक्सेल, अब अब देखो, अब साइंस क्या कहता है, साइंस ये बोलता है कि अगर किसी भी चार्ज पार्टिकल के पास में एक्सेलरेशन है, कोई भी अगर चार्ज पार्टिकल है, मान लो प्रोटॉन है, ठीक है, न्यूट्रॉन है, सॉरी न्यूट्रॉन तो न्यूट्रल है, पर प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, या कोई भी ऐसा पार्टिकल है जिसके पास में एक चार्ज है, चाहे पॉजिटिव नेगेटिव कोई भी हो, अगर वो एक्सेलरेशन में है तो वो एनर्जी रेडिएट करेगा। मतलब कि अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे रिवॉल्व कर रहा है, इलेक्ट्रॉन ऐसे रिवॉल्व कर रहा है, मतलब कि इसके पास में एक्सेलरेशन है, तो अगर किसी भी इलेक्ट्रॉन के पास में एक्सेलरेशन होगा तो वो एनर्जी रेडिएट करेगा, रेडिएट करेगा मतलब लूज करेगा एनर्जी, उसकी एनर्जी जो है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी। तो अगर ऐसा होता तो भाई इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी तो धीरे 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 लूज होती जाती, और अगर लूज होती धीरे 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 एनर्जी उसकी कम होती जाती तो फिर तो अल्टीमेटली न्यूक्लियस में आके गिर जाता।
गोल गोल घूम ही नहीं पाता, उसको गोल गोल घूमने के लिए कुछ तो एनर्जी चाहिए। अब उसकी एनर्जी तो रेडिएट हो रही, सारी की सारी एनर्जी एनवायरनमेंट में जा रही है, तो वो धीरे धीरे उसकी सारी एनर्जी खत्म हो जाती है और बिल्कुल न्यूक्लियस में फॉल हो जाता। और अगर ऐसा होता तो भाई सोचो एटम कितना अनस्टेबल होता, मतलब सारे इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के अंदर घुस रहे हैं और बिल्कुल पता नहीं क्या ही हो रहा। तो भाई जैसे हम मैटर को जानते हैं, जैसे मैं खड़ा हूं यहाँ पे, ये माइक है, मैं अच्छे से बैठा हूं, मेरे मेरी बॉडी अच्छे से दिख रही है तुमको, वैसा हो ही नहीं पाता क्योंकि एटम से ही बने हम सब, और अगर एटम के इलेक्ट्रॉन्स ही न्यूक्लियस के अंदर गिर रहे होते तो फिर तो पता नहीं क्या होता, हम सब तो बिल्कुल ऐसे अंदर, मतलब पता नहीं क्या ही होता हमारी बॉडी का, ठीक है, क्या होता पता नहीं इस दुनिया का। पर ऐसा तो होता नहीं एक्चुअली, है ना, मतलब कि एटम तो स्टेबल है ये तो हमको पता है, पर रदरफोर्ड के ये वाली जो थ्योरी थी कि इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं, अगर ये सच होती तो फिर तो भाई हमारे जीवन में समस्या आ जाती। तो इसका मतलब ये कहीं ना कहीं गलत है, ठीक है, मतलब ये वाली थ्योरी गलत है कि इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसके बाद में इसका करेक्ट आंसर देने के लिए आया बोहर भैया। उन्होंने बोला कि देखो, उन्होंने दो चीजें बताई, electrons revolve around the nucleus in various discrete orbits, while revolving in discrete orbits the electrons do not radiate energy. इसका मतलब ये है, इन्होंने बोला कि रदरफोर्ड जी आपने एक बात तो सही बोली कि इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं, पर आपने ढंग से नहीं बताया कि रिवॉल्व कहाँ करते हैं। तो बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स किसी एक ऑर्बिट में रिवॉल्व नहीं करते हैं, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स जो है वो अलग अलग ऑर्बिट्स में, यानी कि डिस्क्रीट ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करते हैं। मतलब सिर्फ एक ऑर्बिट नहीं है एटम के अराउंड, न्यूक्लियस के अराउंड बहुत सारे ऑर्बिट्स हैं जिसके अंदर अलग अलग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे होते हैं। और जब भी ये इलेक्ट्रॉन्स इन डिस्क्रीट ऑर्बिट्स यानी कि इन अलग अलग ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करते हैं, उस केस में उस केस में they do not radiate energy. तो ये चीज इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट हमें बताई, ठीक है। और ये जो ऑर्बिट्स होती हैं, दीज ऑर्बिट्स और shells are called energy levels. तो ये जो अलग अलग ऑर्बिट्स होती है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं, उनको हम शेल्स बोलते हैं या फिर एनर्जी लेवल्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये शेल्स कैसे दिखते हैं भैया, देखो ये न्यूक्लियस है, है ना, सेंटर है, तो ऐसी कुछ गोल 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 स्फेरिकल शेल्स होते हैं जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन, जैसे कि मान लो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है तो ऐसे ऐसे रिवॉल्व करेगा, गोल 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 गोल, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन्स, ये इलेक्ट्रॉन्स, ये इलेक्ट्रॉन्स, मल्टीपल इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, कितने होते हैं वो देखते हैं अभी आगे। ये इलेक्ट्रॉन्स ऐसे रिवॉल्व करेंगे, ठीक है। और इन शेल्स को हमने नाम दे दिया, नाम क्या दिया, देखो फर्स्ट शेल क्या होगी, जो कि न्यूक्लियस के जस्ट बाद वाली शेल है, मतलब जस्ट पहली जो शेल है जो बिल्कुल न्यूक्लियस के पास वाली, वो फर्स्ट शेल हो गई। उस शेल को हम बोलते हैं K shell. N is equal to one का मतलब है कि कौन से नंबर की शेल है। मैं लेट से बोल दूं कि एनथ शेल है, तो एनथ मतलब कौन से नंबर की शेल है भैया वो बताओ। तो ये N is equal to one यानी कि फर्स्ट शेल है, तो K shell is the first shell, ठीक है। फिर सेकंड शेल कौन सी है, सेकंड शेल को हमने नाम दे दिया एल, थर्ड शेल को हमने नाम दे दिया एम, और फोर्थ शेल को हमने नाम दे दिया एन। ये जो नाम है सिंपल है, के एल एम एन, है ना, जैसे हमारे अल्फाबेटिकल ऑर्डर वैसा। तो के शेल होती है फर्स्ट शेल, मतलब न्यूक्लियस के जस्ट बाद वाली, एल शेल होती है सेकंड शेल, एम होती है थर्ड और एन होती है फोर्थ। बहुत ही बढ़िया। अब न्यूट्रॉन्स के बारे में कुछ डिस्कशन है। न्यूट्रॉन्स जो है वो सर जे चैडविक ने डिस्कवर किए थे 1932, ठीक है, जिसके पास में कोई चार्ज नहीं होता और उसका जो मास है वो अप्रॉक्सीमेटली प्रोटॉन के बराबर ही होता है, ठीक है। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि न्यूट्रॉन जो होते हैं वो, ये एक एक्सेप्शन याद रखो, न्यूट्रॉन जो होते हैं वो सारे सब सारे एटम्स के न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं एक्सेप्ट फॉर हाइड्रोजन। मतलब कि हाइड्रोजन एक ऐसा एटम है जिसके न्यूक्लियस में जिसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन्स नहीं प्रेजेंट होते हैं, इसको छोड़ के बाकी सबके न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं।
तीसरा है, अगली चीज है कि न्यूट्रॉन को हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं और mass of an atom, mass of किसी भी एटम का जो मास होता है, अब देखो किसी भी एटम के अंदर मास मेनली क्यों होता है, इलेक्ट्रॉन तो बहुत ही हल्का है ना, इलेक्ट्रॉन का मास हमने देखा था nine point one one into ten to the power minus thirty one K G, और बाकी दोनों का जो मास था ten to the power minus twenty seven K G था, मतलब कहीं ना कहीं हजार गुना से भी ज्यादा गुना हल्का है, है ना। इलेक्ट्रॉन जो है वो बहुत ही हल्का है एज कंपेयर टू प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तो ऑब्वियसली बात है मैक्सिमम मास जो होगा किसी भी एटम के अंदर वो न्यूट्रॉन या फिर प्रोटॉन के कारण ही होगा। तो इसलिए जब भी हमको मास निकालना होता है किसी एटम का तो हम number of protons and neutrons कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमको मास नंबर भी दे देता है और इसी से हमको मास का भी आइडिया लग जाता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि भैया चूंकि आपने बोल दिया कि इलेक्ट्रॉन किसी, किसी भी एटम के अंदर अलग-अलग अलग-अलग ऑर्बिट्स होती हैं, तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन बैठे कैसे होते हैं, क्योंकि भाई प्रोटॉन और न्यूक्लियस तो पता चल गया चलो वो तो सेंटर में होता है, पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स अगर रिवॉल्व करें तो कैसे होगा कि बीच वाली में सबसे ज्यादा होंगे, बाहर वाली में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होंगे, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स किसके पास होंगे, इलेक्ट्रॉन्स कैसे घूम रहे हैं, इस शेल के पास में पहली शेल में कितने हैं, दूसरी शेल में कितने हैं, ये कैसे पता लगाया जाएगा। तो इसके लिए बेसिकली हमारे पास में तीन रूल्स होते हैं, ठीक है, तीन रूल्स होते हैं, there are three rules of electron distribution, ठीक है। तो तीन रूल कौन कौन से होते हैं, पहला होता है maximum number of electrons in an orbit is given by the formula two N square, ठीक है, टू एन स्क्वायर। तो ये जो फॉर्मूला है, ये जो फॉर्मूला है इससे हमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं किसी भी शेल के अंदर, मतलब किसी भी शेल की कैपेसिटी कितनी है कि वो कितने इलेक्ट्रॉन्स कैरी कर सकता है, वो हमें इस फॉर्मूला से मिलती है। तो जैसे अगर मैं फर्स्ट शेल की बात करूं तो फर्स्ट शेल के लिए एन is equal to one हो जाएगा, तो ये फॉर्मूला लगाऊंगा टू एन स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा टू इंटू वन का स्क्वायर यानी कि टू, यानी कि फर्स्ट, फर्स्ट जो शेल है उसकी कैपेसिटी मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स की। सेकंड के शेल की बात करता हूं तो इसका क्या हो जाएगा टू इंटू टू का स्क्वायर, तो हो जाएगा टू इंटू फोर यानी कि एट इलेक्ट्रॉन्स। तो सेकंड शेल की कैपेसिटी कितनी होगी, सेकंड शेल जो है वो दो इलेक्ट्रॉन्स मैक्सिमम कैरी कर सकती है। Similarly N is equal to three लूंगा तो अठारह आ जाएगा मेरे पास, मतलब अठारह इलेक्ट्रॉन्स की कैपेसिटी है। तो ये चीज हमको इस फॉर्मूला से मिल जाती है। दूसरी चीज, दूसरी चीज मैक्सिमम भले किसी भी, आ, किसी भी, अब देखो ये थोड़ा सा पिछले इसके पहले वाले रूल से थोड़ा सा अलग है। पहला रूल क्या बोल रहा है कि भाई इसकी कैपेसिटी ज्यादा है, पर दूसरा रूल ये बोल रहा है कि भले किसी भी शेल की कैपेसिटी ज्यादा हो या किसी भी ऑर्बिट की कैपेसिटी ज्यादा है उससे फर्क नहीं पड़ता, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स एक ऑर्बिट के अंदर सिर्फ आठ हो सकते हैं, भले उसकी कैपेसिटी ज्यादा है पर मैक्सिमम सिर्फ आठ रह सकते हैं in the outermost orbit. This is called octet rule. Octet rule क्या होता है बेसिकली, देखो वो एक चीज है तो तुमको आगे चल के बताता हूँ, बट फॉर now बस इतना समझ लो कि किसी भी शेल के अंदर मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आठ हो सकता है, भले उसकी कैपेसिटी ज्यादा हो, but in practice practical terms में उसके अंदर कैपेसिटी भले उसकी ज्यादा हो, मतलब ज्यादा होल्ड कर सकता है, पर एक्चुअल लाइफ में ऐसा नहीं होगा। एक्चुअल लाइफ में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तीसरा रूल यह है, तीसरा रूल यह है कि जब तक अंदर वाली शेल्स नहीं भरा जाती तब तक बाहर वाली शेल्स नहीं भराएंगे। तो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो प्रायोरिटी वाइज एकोमोडेट होते हैं, मतलब कि सबसे पहले वो फर्स्ट शेल में भराएंगे, जब फर्स्ट शेल की कैपेसिटी पूरी हो जाएगी, मतलब फर्स्ट शेल की कैपेसिटी कितनी है, दो इलेक्ट्रॉन, तो पहली शेल में भराएंगे, दो इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए, उसके बाद में जाके अगली शेल में भराएंगे, ठीक है। तो लेट से किसी भी एटम के पास में दस इलेक्ट्रॉन्स है तो दस के दस जाके पहली शेल में नहीं बैठेंगे, ठीक है, हम अंदर से भरना स्टार्ट करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि बाहर वाली शेल में ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है तो बाहर वाली शेल में दो तीन भर दो, फिर बीच में हमारी इच्छा, हमारी इच्छा के हिसाब से कुछ नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। तो दस इलेक्ट्रॉन जैसे है तो दस इलेक्ट्रॉन्स कैसे आएंगे, सबसे पहले तो सबसे पहली शेल में जाएंगे, एन is equal to यानी कि फर्स्ट शेल में जाएंगे, तो फर्स्ट शेल की कैपेसिटी कितनी है, दो इलेक्ट्रॉन्स की, तो पहली शेल में चले गए दो इलेक्ट्रॉन्स।
ठीक है। अब बचे कितने, दो इलेक्ट्रॉन्स तो पहली शेल में चले गए, बचे आठ इलेक्ट्रॉन्स। अब दूसरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन चलेंगे, दूसरी शेल की कैपेसिटी कितनी है, आठ इलेक्ट्रॉन्स के, तो आठ के आठ में इसमें डाल दूंगा, ठीक है। तो ऐसे हम डालते हैं, ठीक है। और इसको लिखने का तरीका होता है टू कॉमा एट, मतलब किसी भी एटम का अगर तुमको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना हो, लेट से किसी के में बारह इलेक्ट्रॉन्स है, तो तुम उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस टाइप से लिखोगे कि के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, कॉमा एल शेल में कितना है, कॉमा एम कॉमा एन, ऐसे करके। अब जैसे बारह इलेक्ट्रॉन्स है तो बारह इलेक्ट्रॉन्स कैसे लिखोगे, ऑब्वियसली बात है के शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स डाल दो, ठीक है, दो शेल दो इलेक्ट्रॉन्स डाल दो तो बचे कितने, अब दस इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं। अब दस इलेक्ट्रॉन्स में से अगले इलेक्ट्रॉन्स कितने किसमें जाएंगे, सारे एल शेल के अंदर जाएंगे। अब एल शेल की मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है, आठ इलेक्ट्रॉन्स की, तो आ, हमने बारह में से दो इलेक्ट्रॉन्स तो डाल दिए पहली में, बचे कितने, दस। अब दस में से आठ सेकंड सेल में चले गए, ठीक है। अब बचे कितने, दो इलेक्ट्रॉन्स बचे, है ना, आठ और दो दस, दस इलेक्ट्रॉन्स हमने भर दिए। अब हमको टोटल भरने कितने थे, बारह, तो अब बचे कितने, दो इलेक्ट्रॉन्स, तो दो इलेक्ट्रॉन्स हम तीसरी शेल यानी कि एम शेल में डाल देंगे, और इस टाइप से हमारे पास में ये हो जाएगा, ठीक है, टू एट टू, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब भैया वैलेंसी के बारे में चर्चा करते हैं। वैलेंसी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। वैलेंसी इज बेसिकली, अगर मैं डेफिनेशन के हिसाब से देखूं तो valency is the combining capacity of an atom, combining capacity. अब देखो वैसे तो वैलेंसी एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके ऊपर हम एक घंटे तक डिस्कस कर सकते हैं, पर आज हमारा टारगेट नहीं है, ठीक है। वैलेंसी अगर मैं तुमको बताऊं तो वैलेंसी देखो, किसी भी एटम को, किसी भी एटम को या किसी भी इस दुनिया के ऊपर किसी भी चीज को क्या होना है, स्टेबल होना है। जैसे मुझे भी, तुम्हें भी, सब लोगों को स्टेबल होना। हम पढ़ते क्यों, हम इसलिए पढ़ते ताकि हम बाद में बड़े होकर कुछ ना कुछ काम कर पाए और पैसा कमा पाए और स्टेबल हो पाए हमारी लाइफ में। तो स्टेबिलिटी सबको चाहिए, सिमिलरली एटम को भी स्टेबिलिटी चाहिए। अब एटम और हमारे बीच में कॉमन चीज है, क्या कॉमन चीज है कि स्टेबिलिटी तो हमको चाहिए ही चाहिए, पर साथ में जितनी कम मेहनत में हो सके उतनी कम मेहनत में हमको स्टेबिलिटी चाहिए। सिमिलरली एटम का भी काम है, एटम को भी जितना कम लेन देन करना पड़े, जितनी कम मेहनत करनी पड़े, जितनी कम माथाफोड़ी करनी पड़े, उतने कम में वो स्टेबल होना चाहता है, ठीक है। तो देखो देखो अब किसी भी एटम को स्टेबल होने के लिए क्या कंडीशन होती है, जैसे हमें स्टेबल होने के लिए क्या कंडीशन होती है कि भैया तुम्हें अच्छा पैसा कमाना है, अच्छा घर हो, अच्छी गाड़ी हो, ये सब कुछ हो, ठीक है। तो किसी भी एटम, अब एटम गाड़ी खरीदना तो जाएगा नहीं, ठीक है। तो स्टेबल होने के लिए एटम के लिए क्या कंडीशन होती है कि उसकी outer most shell, outer most shell में आठ इलेक्ट्रॉन्स हो, आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स हो, ये उसकी कंडीशन होती है, ठीक है। या फिर अगर उसके पास में सिर्फ एक ही शेल है, मतलब जो पहले वाली शेल है, तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स हो, क्योंकि उसकी कैपेसिटी दो की है। पर अगर एक से ज्यादा शेल्स है उसके पास में, तो उसके पास में जो आउटर, जो भी आउटर मोस्ट शेल होती है, जैसे कि let's say second shell outer most shell है, है ना भाई, कितनी भी शेल हो सकती है, दो शेल हो सकती है किसी एटम के पास में, तो इसकी जो सेकंड वाली शेल है इसमें आठ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। या लेट्स से फॉर एग्जाम्पल तीन, तीन शेल्स है, तो तीसरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। मतलब जो भी आउटर मोस्ट शेल रहेगी, मतलब जो भी सबसे बाहरी की शेल रहेगी, जो सबसे बाहर की शेल रहेगी, है ना, उसके अंदर आठ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। This is the condition to be stable. अब ये आठ इलेक्ट्रॉन सब एटम के पास में तो हो नहीं सकते, है ना, किसी एटम के पास में कम इलेक्ट्रॉन्स होंगे, किसी के पास में ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो ये आठ इलेक्ट्रॉन्स कैसे आएंगे हमारे पास में? तो देखो बेसिकली, बेसिकली इसके लिए हम बनाते हैं कंपाउंड्स। तो कंपाउंड्स कैसे बनते हैं? कंपाउंड्स इसी बेसिस से बनते हैं कि तू मेरी कमियां पूरी कर दे और मैं तेरी कमियां पूरी कर दूं, ठीक है, तू मेरा सहारा बन, मैं तेरा सहारा बनूं। तो बेसिकली लेट्स से कुछ टाइप के एटम्स होते हैं, जैसे कि मान लो सोडियम है, है ना। अब सोडियम है, अब सोडियम का जो एटॉमिक नंबर है वो है ग्यारह, मतलब इसके पास में ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स है। अब ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स है तो ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स को चलो हम फिल करके देखते हैं, जैसे हमने देखा तो पहली शेल में तो आ जाएंगे दो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। फिर अब बचे कितने, नौ, तो नौ में से नौ के नौ तो सेकंड शेल में आ नहीं सकते, सेकंड शेल की कैपेसिटी आठ इलेक्ट्रॉन्स की, तो आठ इलेक्ट्रॉन्स हम यहाँ डाल देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अब हो गए टोटल दस। अब हमको एक इलेक्ट्रॉन और डालना है तो एक इलेक्ट्रॉन हम यहाँ डाल देते हैं, ठीक है। अब भैया सोडियम क्या स्टेबल है? तो जी नहीं, सोडियम स्टेबल नहीं है क्योंकि इसके आउटरमोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है। हमको इसके आउटरमोस्ट शेल में चाहिए कि आठ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, ठीक है। तो अब अब सोडियम के आउटरमोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स डालने के लिए क्या तरीका है मेरे पास में कि मैं इसके अंदर कहीं से सात इलेक्ट्रॉन डाल दूं जाके, है ना। या फिर एक दूसरा तरीका भी है। दूसरा तरीका क्या है कि भाई जो एक इलेक्ट्रॉन मुझे परेशान कर रहा है ना, मैं इसको निकाल देता हूं, एक इलेक्ट्रॉन को बाहर फेंक देता हूं। अगर मैंने एक इलेक्ट्रॉन को बाहर फेंक दिया तो ये वाली शेल तो गायब हो जाएगी, तो बचेगी सिर्फ फर्स्ट वाली शेल और सेकंड वाली शेल, और सेकंड वाली शेल के इसमें तो आठ इलेक्ट्रॉन्स है ही सही ना। ऑब्वियसली बात है कि थर्ड शेल में कभी इलेक्ट्रॉन गया तो वो तो, बट ऑब्वियसली बात है कि थर्ड शेल में इसलिए गया क्योंकि सेकंड शेल कंप्लीटली फिल्ड है, यानी कि सेकंड शेल के इसमें आठ इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी हैं। तो अगर मैं इस एक इलेक्ट्रॉन को भगा दूं तो मेरा काम हो जाएगा। तो मतलब मेरे पास में दो तरीके हैं सोडियम को स्टेबल करने के, या तो मैं इसको सात इलेक्ट्रॉन्स दे दूं या फिर इससे एक इलेक्ट्रॉन ले लूं। पर अगर तुम ध्यान से देखोगे तो हम आ, हमारा सबसे उद्देश्य क्या होता है स्टेबल होने का, कि हम सबसे कम मेहनत में स्टेबल हो जाए। तो सो, सोडियम के लिए देखो, सोडियम मान लो कि अपने रूम में बैठा हुआ है, अपने रूम में बैठा हुआ है, है ना, और मान लो गेट पे इलेक्ट्रॉन लेके आया कोई और सात इलेक्ट्रॉन लेके आया, तो यहां से उठ के जाएगा, एक एक करके इलेक्ट्रॉन लाएगा, एक इलेक्ट्रॉन लाया, फिर दूसरा जाए, दूसरा इलेक्ट्रॉन लाया, फिर तीसरा लाया, ऐसे करके सात बार वो अंदर बाहर करेगा, बेचारा थक जाएगा। इसकी बजाय सोडियम क्या करेगा कि अपनी तिजोरी में जो एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है उसको उठाएगा और बाहर जो आया लेने उसको दे देगा, तो उसको सिर्फ एक ही चक्कर लगाना पड़ा। मतलब कुल मिला के ये एक्चुअली ऐसा नहीं होता, पर मैं तुमको एग्जांपल दे रहा हूं, समझा रहा हूं कि कुल मिला के कम मेहनत किसमें लगी, एक इलेक्ट्रॉन त्यागने में लगी, है ना, एक इलेक्ट्रॉन त्यागने में लगी। तो ये होगी इसकी वैलेंसी। तो सोडियम की वैलेंसी क्या होगी, सोडियम की वैलेंसी होगी वन, मतलब कि कितने इलेक्ट्रॉन्स के लेन देन करके हम अपने आप को स्टेबल बना सकते हैं। तो सोडियम जो है वो एक इलेक्ट्रॉन का लेन देन, उसको अब देखो वैलेंसी के अंदर फर्क नहीं पड़ता कि तुम लेन कर रहे हो कि देन कर रहे हो, तुमको एक्सचेंज कितना हो रहा है बस वो देखना है। तो एक्सचेंज कितना हो रहा है यहाँ पर, मेन एक इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज हो रहा है, है ना, एक इलेक्ट्रॉन ही दे रहा है अपना, तो इसकी वैलेंसी हो गई वन। सिमिलरली अगर लेट से कि मैं क्लोरीन की बात करूं तो अब ये जो एक इलेक्ट्रॉन है अपना, ये किसको देगा? ये ऐसा तो होगा ना कि हवा में छोड़ देगा, भाई अगर हवा में छोड़ के काम हो रहा होता तो फिर सभी स्टेबल हो जाता है, ठीक है। तो किसी ना किसी को तो देना पड़ेगा, कोई ना कोई रेसिपिएंट तो होना चाहिए, कोई ना कोई लेने वाला तो होना चाहिए, ठीक है। चलो तो चलो इसको हम थोड़ा सा रखते हैं साइड में। अभी हम क्लोरीन की बात कर रहे हैं। क्लोरीन के पास में सत्रह इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। तो अगर मैं इन सत्रह इलेक्ट्रॉन्स को भरूँ तो कैसे भरा जाएंगे, ये दो इलेक्ट्रॉन्स अंदर आ गए, फिर आठ इलेक्ट्रॉन्स अगले बाहर आ गए, चार पाँच छः सात आठ, टोटल हो गया दस। अब बचे सात, तो सात इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास में इस शेल में आ गए, ठीक है। अब अगर क्लोरीन, क्या क्लोरीन स्टेबल है? तो जी नहीं, क्लोरीन स्टेबल इसलिए नहीं है क्योंकि इसके आउटर में शेल में देखो, सोडियम के आउटर में शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, टू एट वन, इसका जो कॉन्फ़िगरेशन वो लिख देता हूँ और इसका भी लिख देता हूँ टू एट सेवन।
ठीक है। अब अगर तुम ध्यान से देखोगे तो क्या क्लोरीन स्टेबल है? नहीं, क्योंकि इसका आउटरमोस्ट शेल कितनी जी वाली है, थर्ड वाली, और इसके अंदर सात इलेक्ट्रॉन्स है। तो इसको अगर स्टेबल होना है तो इसका इसमें दो ऑप्शन है, या तो ये एक इलेक्ट्रॉन गेन कर ले कहीं से, या फिर अपने सात इलेक्ट्रॉन्स लूज कर दे। अगर सात इलेक्ट्रॉन्स लूज कर देगा तो हमारे पास में सेकंड वाली शेल बचेगी सिर्फ, जिसमें आठ इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी है। तो क्या चीज आसान है, एक इलेक्ट्रॉन लेना या सात इलेक्ट्रॉन देना? ऑब्वियस बात है एक इलेक्ट्रॉन लेना आसान है। तो कम लेन देन किसमें हो, एक इलेक्ट्रॉन लेने में, ठीक है। तो इसलिए क्लोरीन की भी वैलेंसी क्या हो जाएगी, क्लोरीन की भी वैलेंसी हो जाएगी वन, क्लोरीन की भी वैलेंसी हो जाएगी वन। तो सोडियम की वैलेंसी भी वन है, क्लोरीन की वैलेंसी भी वन है। तो वैलेंसी सिर्फ और सिर्फ इस पर डिपेंड करती है कि हमको कितने इलेक्ट्रॉन्स का लेन देन करना पड़ रहा है टू बिकम स्टेबल, ठीक है, टू बिकम स्टेबल। तो ये चीज ध्यान रखो। तो वैलेंसी निकालने के लिए तुमको एक चीज बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए कि हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे, मतलब इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन तुमको पता होना चाहिए, तभी तुम पता लगा पाओगे कि आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, क्योंकि वैलेंसी तो सिर्फ और सिर्फ आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन से ही हमको पता चल सकती है, ठीक है। तो अब देखो, अब ये सोडियम था, इसके में एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा था, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन किसी को देना चाह रहा था। अब सोडियम को क्लोरीन मिल गया मार्केट में, सोडियम बेचारा परेशान है कि यार एक इलेक्ट्रॉन देना, एक इलेक्ट्रॉन देना, एक इलेक्ट्रॉन देना, क्लोरीन मिला उसको, क्लोरीन से टकराया, उसने क्या ढंग से गाड़ी चला, इसने ढंग से, अरे पर ऐसा होता है ना, लड़ाई हो जाती है थोड़ी, पर फिर थोड़ी बहुत दोस्ती भी कर लेते लोग। तो क्लोरीन ने बोला कि यार यार भाई बहुत परेशान हूँ यार। सोडियम ने बोला क्यों? बोले कि यार एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है यार, कोई दे ही नहीं रहा यार। तो सोडियम की बत्ती चमकी, सोडियम ने बोला कि यार मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो इसको दे देता हूं ना, इसको जरूरत भी है, इसकी भी जरूरत पूरी हो जाएगी, मेरी भी जरूरत पूरी हो जाएगी, तो मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देता हूं। तो क्लोरीन ने बोला कि हाँ यार भाई तो बहुत अच्छा आइडिया है। तो ऐसे करके सोडियम और क्लोरीन की दोस्ती हो गई, और ऐसे करके इन इस दोस्ती के जरिए इन्होंने कंपाउंड बनाया NaCl। NaCl का मतलब क्या है कि एक सोडियम के एटम ने और एक क्लोरीन के एटम ने साथ में मिलकर कंपाउंड बना लिया, तो ये दोनों एक दूसरे को स्टेबल कर रहे हैं, ठीक है, मतलब ये दोनों एक दूसरे की जरूरतों को पूरी कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे बनते हैं कंपाउंड्स। अब देखो तुमको बेसिकली सबके एटॉमिक नंबर्स यहाँ पर दे रखे हैं, ये तुमको थोड़े बहुत याद हो जाए अगर तो बहुत अच्छी बात है, बट चूंकि एंड टाइम है तो तुम थोड़े बहुत जो मेन पॉपुलर है उनके याद कर लो, अदरवाइज एग्जाम में भी जनरली दे दिया जाता है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो सबकी वैलेंसी भी लिखी हुई है, ठीक है। तो जिसका एटॉमिक नंबर है वन, वैलेंसी वन, देखो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे रखा है के एल एम ऑन एन में, ठीक है। तो लेट से कि किसी के आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है तो उसकी वैलेंसी वन हो गई, दो इलेक्ट्रॉन है तो दो हो गई, तीन इलेक्ट्रॉन है तो तीन हो गई, चार इलेक्ट्रॉन है तो चार हो गए, है ना। और अगर पांच इलेक्ट्रॉन है तो उसकी वैलेंसी तीन है। तीन क्यों है इसकी वैलेंसी? क्योंकि पांच इलेक्ट्रॉन, देखो अल्टीमेटली मेरा टारगेट क्या है कि आउटरमोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो, तो या तो मैं अपनी शेल के सारे इलेक्ट्रॉन खत्म कर दूं या फिर अपनी शेल में कुछ इलेक्ट्रॉन्स गेन कर लूं ताकि मेरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स हो जाए। तो अगर जिसके में ऑलरेडी पांच इलेक्ट्रॉन्स है आउटरमोस्ट शेल में, तो वो पांच इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगा या फिर तीन इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा। हमको तो आठ का नंबर चाहिए ना बस। तो मैं पांच लूज करूं तो कम मेहनत लगेगी या तीन गेन करने में कम मेहनत लगेगी? ऑब्वियस है कि तीन गेन करने में कम मेहनत लगेगी, तो इसलिए इसकी वैलेंसी होगी तीन। तो इससे हमको एक चीज और पता चलती है कि किसी भी अगर तुमको एटम की डायरेक्टली वैलेंसी निकालनी हो कि वैलेंसी क्या होगी, तो वो निकालना बहुत सिंपल है। तुम बस देख लो कि उसके आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, आउटरमोस्ट शेल में जो भी शायद उसके एल हो, एम हो, एन हो, उसके आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है। अगर उसके अंदर आ, एक से चार के बीच इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब कि उसके आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन है, तो उसकी जो वैलेंसी होगी वो हो जाएगी वो हो जाएगी उतनी नंबर, मतलब जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। लेट्स से कि एक से चार के बीच में एक्स इलेक्ट्रॉन्स है तो उसकी वैलेंसी हो जाएगी एक्स, ठीक है। सिमिलरली अगर उसकी जो वैलेंसी है वो उसके उसकी जो आउटरमोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स है वो पाँच से आठ के बीच में, पाँच छः सात आठ, मतलब पाँच इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, सात इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन, तो उसकी जो वैलेंसी हो जाएगी वो हो जाएगी एट माइनस एक्स। मतलब कि जितने उसमें आउटरमोस्ट शेल है उसको हम आठ से माइनस कर देंगे, आउटरमोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन्स है उसको हम आठ से माइनस कर देंगे। तो जैसे मान लो किसी के आउटरमोस्ट शेल में तीन इलेक्ट्रॉन्स है तो वो एक से चार के बीच में फॉल कर रहा है, यानी कि उसकी वैलेंसी डायरेक्टली तुम लिख दोगे कि भाई इसकी वैलेंसी है तीन, सिर्फ आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहा हूँ मैं, हाँ। और अगर मान लो किसी इलेक्ट्रॉन के पास में लेट से सात इलेक्ट्रॉन्स है, तो सात इलेक्ट्रॉन्स है तो तुम क्या करोगे, तुमको पता है कि सात जो है वो पांच छह सात मतलब पांच और पांच से बड़ा नंबर है, यानी कि चार से बड़ा नंबर है। तो जब भी चार से बड़े नंबर के, चार से बड़ा नंबर होता है आउटरमोस्ट शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का, तो तुम आठ से माइनस कर देते हो उसको, तो मैं एट माइनस सेवन कर दूंगा तो उसकी वैलेंसी हो जाएगी वन। तो अगर तुमको ये लॉजिक अच्छे से याद रहता है कि भैया इस टाइप से वैलेंसी निकाल सकते हो, तुम ये याद कर लो, या फिर अदरवाइज तुम ऐसा भी याद कर सकते हो कि सात इलेक्ट्रॉन से टोटल हमको चाहिए थे आठ, तो सात निकालना ईजी है या फिर एक गेन करना ईजी है, तो ऑब्वियसली बात है एक गेन करना ईजी है, ठीक है। अब जब भी किसी के अंदर आउटरमोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स है तो ऑब्वियसली बात है उसकी वैलेंसी चार ही होगी, मतलब कि वो गेन लूज क्या ही करेगा ना, मतलब उसमें फिर वो कोवेलेंट बॉन्डिंग हो जाती है, पर तुम इतना समझ लो कि उसकी वैलेंसी चार ही होगी, ठीक है। तो एक से लेकर चार तक जो जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आउटरमोस्ट शेल में उतनी ही वैलेंसी होगी। और अगर पांच से आठ के बीच में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है तो तुम एट माइनस कर दोगे। अब किसी के आउटरमोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स है तो उसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, एट माइनस एट यानी कि जीरो, मतलब कि इसकी वैलेंसी जीरो यानी कि ऑलरेडी स्टेबल है, इसको कुछ भी काम नहीं करना। वैलेंसी कब होगी, जब हमको स्टेबल होने के लिए इलेक्ट्रॉन्स के साथ में बॉन्डिंग करनी, किसी और एटम के साथ बॉन्डिंग करनी है, पर अगर हम ऑलरेडी स्टेबल है तो हमको कोई जरूरत ही नहीं करने की, ठीक है। तो इसलिए वैलेंसी जीरो हो जाती है उस केस में, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो how are compounds found, ये तो मैंने तुमको बता ही दिया अभी, ठीक है। अब अच्छा, ये दो चीजें हमने देख ली थी, एटॉमिक नंबर क्या होता है, number of neutron, mass number क्या होता है। अब इसको रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है, रिप्रेजेंट करने का एक तरीका कैसे है कि हम हमेशा कैसे रिप्रेजेंट करते हैं कि जैसे हमारे पास में ये एटम लिखते हैं हम और नीचे हम लिखते हैं उसका एटॉमिक नंबर और ऊपर लिखते हैं इसका मास नंबर, इस टाइप से हम रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब इसको याद करने का फंडा क्या है, याद करने का फंडा ये है कि एटम का सिंबल, एटम का सिंबल मतलब कि जैसे सोडियम का Na हो गया, क्लोरीन का Cl हो गया, ऊपर अब अब तुमको भूल जाओगे कि ऊपर एटॉमिक नंबर लिखते थे कि नीचे एटॉमिक नंबर लिखते थे, तो तुम बिल्कुल दिमाग मत लगाओ, तुमने ये एटम का वो लिख दिया, ठीक है, एटम का सिंबल लिख दिया, अब बस ऊपर ए लिख दो, नीचे जेड लिख दो, ए टू जेड मतलब अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ए लिख दो और नीचे जेड लिख दो। अब हमको पता ही है भैया ए क्या होता है, ए हमको पता है क्या होता है, ए एटॉमिक नंबर नहीं होता है, तो ए कौन सा नंबर हुआ, एटॉमिक नंबर और मास नंबर दो नंबर थे, अब एटॉमिक नंबर तो है नहीं ए, तो ए क्या होगा, ऑब्वियसली मास नंबर, तो ऊपर तुम लिखोगे इस हिसाब से मास नंबर और नीचे लिख दोगे एटॉमिक नंबर, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल लेट्स से कि हम किसी का निकालना चाहते हैं यहाँ पे, लेट्स से नाइट्रोजन को लिखते हैं, तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर है सात और नाइट्रोजन का मास नंबर क्या होगा, तो मास नंबर होता है number of protons plus number of neutrons, ठीक है। तो इसके इसमें सात प्रोटॉन है, सात न्यूट्रॉन है, तो इसका मास नंबर हो गया फोर्टीन है ना, नाइट्रोजन का मास नंबर हो गया, नाइट्रोजन के लिए अगर मैं देखूं तो ए यानी कि मास नंबर हो गया 14 और Z यानी कि एटॉमिक नंबर हो गया 7, तो नाइट्रोजन को हम कैसे लिखेंगे, N लिखेंगे, ऊपर लिखते हैं मास नंबर यानी कि A ये वाला, और नीचे लिखते हैं Z, सॉरी 7, तो ये हो गया 14 एन 7। इस टाइप से तुम रिप्रेजेंट कर सकते हो, बस रिप्रेजेंट करने का तरीका है। अब तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं, आइसोटोप्स, आइसोबार्स और isotones. These are related to atomic number and mass number only. Isotopes ऐसे, ऐसी जोड़ी होती है एटम्स की जिनके पास में सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं। आइसोबार्स के पास में सेम, सॉरी, आइसोटोप्स क्या होते हैं जिनके पास में सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होता है, यानी कि जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना कि इनकी जोड़ी बहुत अच्छी है, ठीक है, तो आइसोटोप्स, आइसोबार, आइसोटोन्स ये सब जोड़ी वाले होते हैं, मतलब जोड़ी वाले मतलब कि हम दो, एक पेयर ऑफ एटम्स को या फिर एक पेयर ऑफ डिफरेंट एटम्स को आइसोटोप्स बोलते हैं। तो आइसोटोप्स हम कम बोलते हैं जब दो एटम्स या दो से ज्यादा एटम्स के पास जो एटॉमिक नंबर है वो सेम है। एटॉमिक नंबर सेम होने का मतलब क्या हुआ कि प्रोटॉन सेम है, नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो इसको याद करने का तरीका क्या हो गया, आइसोटोप्स है तो टोप, टोप प प पी आ रहा है तो पी फॉर प्रोटॉन्स, ठीक है। तो आइसो का मतलब सेम और टोप्स मतलब समझ लो कि पी आ रहा है तो प्रोटॉन्स, ठीक है, तो same number of protons. Isobars, bars, isobars क्या होगा कि इसके अंदर मास नंबर सेम है, ठीक है, इसके अंदर मास नंबर सेम है। और आइसोटोन्स मतलब कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स सेम है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो आइसोटोप्स क्या होता है, आइसोटोप्स जैसे कि अब आइसोटोप्स के एग्जांपल याद कर लो, जैसे कि प्रोटियम हो गया, ड्यूटेरियम हो गया और ट्राइटियम हो गया। तो ये these are isotopes of hydrogen. देखो तुम अगर ध्यान से देखो तो ऊपर हम मास नंबर लिखते हैं, तो देखो इसका मास नंबर 1 है, इसका मास नंबर 2 है, इसका मास नंबर 3 है। पर अगर तुम एटॉमिक नंबर की बात करो तो इसका भी एटॉमिक नंबर 1, इसका भी 1 और इसका भी 1, तो तीनों का एटॉमिक नंबर 1 है, तो ये हो गया आइसोटोप्स, ठीक है। सिमिलरली कार्बन 12 और कार्बन 16, सॉरी कार्बन 12 और कार्बन 14, तो कार्बन 12 जो है उसका मास नंबर 12 है और कार्बन 14 का मास नंबर 14 है, तो इसलिए हम दोनों को ऐसे समझ आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि कार्बन 12 कार्बन 14, क्योंकि दोनों का एटॉमिक नंबर सेम है, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर तो सेम है, तो कार्बन 6 कार्बन 6 तो बोल नहीं सकते, फिर डिफरेंशिएट कैसे करोगे, तो इसलिए मास नंबर बोल के डिफरेंशिएट करते हैं। पर ये दोनों है क्या, ये दोनों एक्चुअली आइसोटोप्स है। सिमिलरली क्लोरीन में, क्लोरीन भी जैसे कि 35, एक मास नंबर 35 वाला होता है और एक मास नंबर 37 वाला होता है, ठीक है। तो इसका एटॉमिक नंबर 17 है, इसका एटॉमिक नंबर 17 है, ठीक है। तो elements having same atomic number but different mass are called isotopes, ठीक है। अच्छा, अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इस टाइप के क्वेश्चन तुम्हारे पास में एग्जाम में जनरली आते ही आते हैं कि अगर मान लो जनरली क्या है कि अब क्लोरीन जो है एक्चुअली हमको क्लोरीन का मास क्या पता है 35.5, पर क्लोरीन का मास एक्चुअली 35.5 नहीं होता। क्लोरीन एक्चुअली इन रियलिटी कैसे एग्जिस्ट करता है, इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, मतलब कि थ्री, थ्री इज टू वन के रेशियो में। मतलब कि अगर तीन, थर्टी फाइव, बेसिकली दो टाइप के क्लोरीन एग्जिस्ट करते हैं, एक जिसका मास 35 है और एक जिसका मास 37 है, ठीक है। तो हमको अगर निकालना है एवरेज एटॉमिक मास, मतलब हमको नहीं पता कि हम किस क्लोरीन की बात कर रहे हैं बार बार, हम सिर्फ एक एवरेज क्लोरीन की बात करते हैं। तो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में आता है जिसमें हमको एटॉमिक, एवरेज एटॉमिक मास निकालने का बोला जाता है। तो एवरेज एटॉमिक मास निकालने का जो सिंपल फंडा है वो ये है कि जिस भी आइसोटोप का मास तुमको दे रखा है इंटू उसका परसेंटेज कर दो, इंटू उसका कितना परसेंटेज है, जैसे तुमको जनरली क्वेश्चन में दिया होगा, जैसे अब ये तो थ्री टू वन में दिया, तो थ्री टू वन का मतलब क्या होता है कि ये वाला जो है ये सेवेंटी फाइव परसेंट है और ये वाला जो है ये ट्वेंटी फाइव परसेंट है, इसको हम थ्री टू वन बोलते हैं ना। अगर तुम देखोगे तो seventy five upon twenty five भी कर दोगे तो क्या हो जाएगा, थ्री टू वन हो जाएगा। तो सेवेंटी जनरली तुमको अगर रेशियो के फॉर्म में दिया है तो तुम ऐसे देख लो, ठीक है, अगर रेशियो के फॉर्म में दिया तो तुम ऐसे देख लो, या फिर अगर तुमको डायरेक्टली परसेंटेज में दिखा है तो वेल एंड गुड। तो अब तुमको क्या करना है, तुमको बस इतना सा करना है, तुमसे अगर पूछ लिया गया कि भैया ये इस रेशियो में एग्जिस्ट करते हैं तो बताओ क्लोरीन का एवरेज एटॉमिक मास क्या होगा, तो किस रेशियो में कि भाई सेवेंटी फाइव परसेंट, मतलब इस पूरे एनवायरनमेंट के अंदर सेवेंटी फाइव परसेंट जो क्लोरीन पाया जाता है वो थर्टी फाइव, अ, मास वाला पाया जाता है और ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो थर्टी सेवन वाला पाया जाता है। तो अब एवरेज एटॉमिक मास क्या होगा, ठीक है, एवरेज एटॉमिक मास क्या होगा, तो बिल्कुल मैथ्स का क्वेश्चन है, तो इसका बहुत सिंपल सा फंडा है, ठीक है। ये मास यानी कि, अ, मास एक आइसोटोप का मास इंटू उसका परसेंटेज सेवेंटी फाइव परसेंट प्लस ये वाला आइसोटोप का मास इंटू इसका परसेंटेज इंटू ट्वेंटी फाइव परसेंट, बस इतना सा करना है तुमको। जो आइसोटोप का मास, तो मास इंटू कितने उस वाले आइसोटोप का कितना परसेंटेज है प्लस दूसरा वाला मास इंटू उस वाले आइसोटोप का कितना परसेंटेज है, बस ये तुमको याद रखना है बस। जैसे थर्टी फाइव, जैसे लेट से कि सिक्सटी परसेंट दिया होता है, किसी का एटॉमिक मास नंबर बीस है, सॉरी मास बीस है और दूसरे का पच्चीस है, बीस वाला जो है वो साठ परसेंट एग्जिस्ट करता है और पच्चीस वाला जो चालीस परसेंट एग्जिस्ट करता है, तो बीस इंटू साठ परसेंट प्लस पच्चीस इंटू चालीस परसेंट, ठीक है, बस ये परसेंट साइन लगाना बहुत जरूरी है। अब क्या करोगे, सिंपल मैथमेटिक्स है, thirty five into seventy five percent को कैसे लिख सकते हैं, seventy five upon hundred plus thirty seven into twenty five percent को कैसे लिख सकते हैं, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड। तो ये जब तुम पूरा का पूरा सॉल्व करोगे तो तुम्हारे पास में आंसर आएगा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, जो कि हमको आज के डेट में पता है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। एप्लीकेशन ऑफ आइसोटोप्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तुमसे डायरेक्टली क्वेश्चन के अंदर पूछा जा सकता है। तो जनरली क्वेश्चन कैसे आ सकता है कि तुमको आइसोटोप का एवरेज एटॉमिक मास निकालने को बोल दिया जाए और साथ में बोल दिया जाए कि तीन एप्लीकेशन ऑफ आइसोटोप्स बताओ, तो तीन एप्लीकेशन ऑफ आइसोटोप्स में तुम ये तीनों याद रख सकते हो, ये डायरेक्ट थ्योरिकल है, थ्योरेटिकल है, तो ये पॉज करके रीड कर सकते हो। आइसोबार्स क्या होता है, ऐसे एलिमेंट्स जिनका मास नंबर सेम होता है और एटॉमिक नंबर अलग अलग होता है। तो इसके भी एग्जांपल भाई, सबके एग्जांपल्स याद करना बहुत जरूरी है। तो इसका एक एग्जांपल है कैल्शियम एंड आर्गन। तो कैल्शियम एंड आर्गन में क्या होता है कि एटॉमिक नंबर ऑफ कैल्शियम बीस होता है, एटॉमिक नंबर ऑफ आर्गन अठारह होता है, पर दोनों का मास नंबर फोर्टी होता है। तो अगर मैं इनको लिखूं तो ये कुछ ऐसे लिखेंगे सी ए, ऊपर हम क्या लिखते हैं मास नंबर यानी कि ए, ठीक है, ए टू जेड, तो ऊपर मास नंबर लिखते हैं, तो मास नंबर इसका फोर्टी है, एटॉमिक नंबर ट्वेंटी है। और आर्गन की बात करूँ तो मास नंबर फोर्टी है, एटॉमिक नंबर एटीन है। तो देखो भाई मास नंबर दोनों का सेम है, तो ये होगा आइसोबार्स। तो जब भी तुमको ये दिख जाए तो तुम बोल दोगे कि भैया ये दोनों आइसोबार्स हैं। और आइसोटोन्स जो होते हैं, ऑल्दो हमारे एनसीईआरटी के अंदर नहीं दिया है, but still isotones are the number of neutrons which which have the same number of neutrons and different number of protons, तो जिनके पास में सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होते हैं। तो इसका एग्जांपल ले लो पोटेशियम और कैल्शियम। पोटेशियम के पास में उन्नीस प्रोटॉन है पर बीस न्यूट्रॉन है, और कैल्शियम के पास में बीस प्रोटॉन और बीस न्यूट्रॉन है। तो देखो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स दोनों में सेम है, तो इसलिए ये जो जोड़ी है यानी कि ये दो, दोनों जो है इनको हम आइसोटोन्स बोलते हैं। तो ये बेसिक सेट ऑफ डिफरेंसेस है तीनों के बीच में, रीड करके तुम देख सकते हो। तो ये क्विक रिविजन तुम्हारा यहाँ पे समाप्त होता है। दैट बीइंग सेड, बहुत ही क्विकली हमने पूरा का पूरा चैप्टर देख लिया है। अब मेक श्योर कि अगर तुम लोग चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो मेक श्योर भाई प्लीज SUBSCRIBE करो, सपोर्ट करो थोड़ा चैनल को, और अगर तुम लोगों ने अभी तक बैच के अंदर एनरोल नहीं करा है तो टोटली फ्री है बैच के अंदर एनरोल करना, उसको अभी के अभी जाके कर लो, क्योंकि वहां पर तुमको एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल रहे हैं। सारे जो लेक्चर्स यूट्यूब पे आ रहे हैं वो सेम टू सेम वहां पर भी आएंगे, पर साथ में तुमको वहां पर थोड़े एक्स्ट्रा एडेड बेनिफिट्स हैं, जैसे कि फ्री में तुमको डेली होमवर्क मिलेगा, मतलब आ, हर Chapter-wise तुमको होमवर्क या Practice Questions मिलेंगे, लेक्चर slides यानी कि ये जो slides तुम देख रहे हो जिसे मैंने पढ़ा है वो भी वहां पर मिलेगी, चैप्टर की टेस्ट, हर चैप्टर की तुमको टेस्ट मिलेगी Chapter-wise, और Ad-free experience मिलेगा, मतलब जैसे यूट्यूब के ऊपर तुमको एड देखने को मिलता है वहां पर तुम्हें कोई एड देखने को नहीं मिलेगा। तो that being said, I hope you guys enjoyed this lecture. Definitely make sure तुम SUBSCRIBE कर लो, मुझे Instagram के ऊपर फॉलो कर लो एट द रेट कौन PRanay, और साथ में अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दो, सब पूरे ग्रुप्स में शेयर कर दो। और ये जो बैच है Triumph Batch, इसको यूट्यूब पे तो फॉलो करो ही करो, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है तो प्लेलिस्ट के भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालने की कोशिश करूंगा। पर इसके अलावा यूट्यूब के अलावा तुम Doubtnut की ऐप पे जाकर भी इसको फ्री में एनरोल करके रख लो। देखो एनरोल करके रखने में क्या जाना है, ठीक है, फ्री की चीजें उनको तो एनरोल करना ही चाहिए, ठीक है, सबसे पहले। तो that being said, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।